नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल स्टडी माय वे में। आज हम आपके लिए एक बहुत ही बड़ा नोटिफिकेशन लेकर आए हैं। जैसे कि आपको काफ़ी समय से इंतज़ार था RPSC AEN में जो असिस्टेंट इंजीनियर का एग्ज़ाम हुआ था उसका आज आंसर की आ चुकी है और जल्द ही आने वाले टाइम में मतलब कि विद इन अ वीक या टू वीक्स के अंदर रिजल्ट भी आ जाएगा। आपका जब सबमिशन कंप्लीट हो जाएगा, जब आप सबमिट कर देंगे अपना ऑब्जेक्शन, तो उसके ऑब्जेक्शन कंप्लीट होने के टू वीक्स के अंदर अंदर में आपका रिजल्ट भी आ जाएगा, जल्दी आ जाएगा, अप्रॉक्सीमेटली टू वीक्स, एग्जैक्ट नहीं बता रहा मैं। तो उसका एक नोटिफिकेशन आया है, एट फर्स्ट मैं आपको उसके बारे में बता देता हूँ और कहाँ से आपको आंसर की डाउनलोड करनी है वो भी मैं आपको फटाफट बता देता हूँ एक बार। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर की तरफ से आज यानी कि 8 मार्च 2019 को एक नोटिस आया था, जिसके अंदर बताया गया था कि आयोग द्वारा दिनांक 26/12/2018 से दिनांक 18/12/2018 तक आयोग सहायक अभियंता यानी कि असिस्टेंट इंजीनियर 2018 का जो एग्जाम हुआ था civil engineering, agriculture engineering, electrical, mechanical engineering में, तो उन सब की जो आंसर की है वो आज अपलोड कर दी गई है वेबसाइट पर, जो RPSC की ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर, मतलब कि उसकी जो आंसर की है वो अपलोड कर दी गई है जीके एज वेल एज आपके टेक्निकल सब्जेक्ट्स की। और इसमें बताया गया है, देखिए क्या है इसमें बताया गया, यदि किसी भी अभ्यर्थी को उत्तर कुंजी पर कोई आपत्ति हो तो निर्धारित शुल्क के साथ दिनांक 12/3/2019 से दिनांक 14/3/2019 को रात्रि 12 बजे तक अपनी आपत्ति ऑनलाइन दर्ज करवा सकते हैं। यानी कि अगर आपको कोई भी किसी भी क्वेश्चन में ऑब्जेक्शन होता है तो आप 12 मार्च 2019 से लेकर के 14 मार्च 2019 के बीच में आप अपना ऑब्जेक्शन फिलअप कर सकते हो। जिसी भी मतलब काफ़ी सारे मैंने आंसर की देखी तो उसके अंदर स्टार मार्क्स थे, यानी स्टार कर रखे थे क्वेश्चंस को। जैसे कि एक वॉइड रेशियो का, एक हाँ बल्किंग का क्वेश्चन था फोर परसेंट फाइव परसेंट का था टेक्निकल सिविल का, उसमें फाइव परसेंट उसका एग्जैक्ट आंसर है, तो उसमें भी स्टार कर रखा था। तो जिनको भी ऐसे कई सारे क्वेश्चन हैं तो उनको आप ऑब्जेक्शन में डाल सकते हैं। तो इसी तरीके और भी बहुत सारे क्वेश्चन थे आपके। पर क्वेश्चन जो है आपका शुल्क जो रहेगा वो मैं बता देता हूँ। आयोग द्वारा प्रत्येक प्रश्न हेतु आपत्ति शुल्क रुपये सौ रुपये, यानी हर एक क्वेश्चन का आपका ऑब्जेक्शन करने पर आपके सौ रुपये लगेंगे। लेकिन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, अगर आपको लग रहा है किसी भी क्वेश्चन में आपका ऑब्जेक्शन है तो विद प्रूफ आप उसमें डाल दीजिए। सौ रुपये चाहे आपके एक बार लग जाएंगे, लेकिन हो सकता है कहीं आप अगर एक नंबर से भी रह गए तो आपको बहुत ज़्यादा दुख होगा, इसलिए ऑब्जेक्शन जरूर करिएगा आपको अगर किसी भी क्वेश्चन में ऑब्जेक्शन लगता है तो। ओके, और फाइनली ऑब्जेक्शन को आप सबमिट कर सकते हैं 12 मार्च 2019 से लेकर के 14 मार्च 2019 के बीच में 12 बजे रात्रि, यानी कि रात को 12 बजे से पहले पहले। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट मैं आपको बता देता हूँ इसकी वेबसाइट कहाँ से आपको आंसर की डाउनलोड करनी है, कहाँ से आपको ऑब्जेक्शन करना है। तो आपकी ये ऑफिशियल वेबसाइट है जो जो कि आपके खुलेगी। न्यूज़ सेक्शन के अंदर आपको आंसर की दे रखी है, answer key of assistant engineer combined in agriculture, mechanical engineering, electrical engineering, civil engineering. इसी के नीचे ही आपके जीके की भी दे रखी है, answer key of assistant engineering combined for GK. इसी तरीके से इसमें और भी आज की डेट में काफ़ी सारी आंसर कीज आई हुई है।
जो कि और भी पता नहीं कौन कौन से टीचर ग्रेड सेकंड की भी आ चुकी है आंसर की, और भी बहुत सारे क्वेश्चन एग्जाम्स हैं जिनके आंसर की आ चुकी है इसके अंदर आज की डेट में। ओके फ्रेंड्स, आपके लिए इंजीनियरिंग असिस्टेंट इंजीनियर का इंपॉर्टेंट था, इसलिए मैंने आपको बता दी। और फाइनली आपको आपकी जब आप जब भरेंगे ऑब्जेक्शन कहाँ से करेंगे, तो आपने जो S S O I D जो आपकी है, ओके कैंडिडेट इन्फो आपकी, हाँ, और इसमें इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपका जो टेक्निकल जो आंसर की है वो तो आपके पेपर पे एज इट इज़ मैच कर जाए, लेकिन एक बहुत बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ है वो है answer key of the assistant engineering G के जो पेपर है उसमें हर एक क्वेश्चन पेपर की अपनी अलग आंसर की है। तो इन्होंने जो वेबसाइट पे जो क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर रखा था उसकी हिसाब से इन्होंने आंसर की अपलोड करी है, ना कि आपके पेपर के हिसाब से। तो एट फर्स्ट आपको करना क्या होगा, यहाँ से आपको जा कर के कैंडिडेट इन्फॉर्मेशन में जा कर के पहले तो इनका क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना होगा आपको। ओके, यहाँ पर आपको देख लीजिए, यहाँ पर क्वेश्चन पेपर आप यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ से आपके पास में क्वेश्चन पेपर सबसे पहले आप डाउनलोड कर लीजिएगा, आपका ईयर ऑफ एग्जामिनेशन और एग्ज़ाम कौन सा आपने दिया है उसके हिसाब से। तो मैं आपका डायरेक्टली बता देता हूँ, ये रहा। ओके फ्रेंड्स, ये आपको दिख रहा होगा question paper of assistant engineering combined compression exam 2018 GK and मतलब जनरल साइंस। इसका आपको पहले क्वेश्चन डाउनलोड करना, क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना होगा और उसके हिसाब से आपको आंसर की चेक करनी होगी, क्योंकि आपका क्वेश्चन पेपर और आंसर की दोनों अलग अलग हो सकती है। ओके, तो इसी हिसाब से और फाइनली आपके कितने नंबर बन रहे हैं आप मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़्यादा से ज़्यादा बताइएगा। आपके पहले आपने कितने नंबर जोड़े थे उनसे आपके नंबर कम मतलब बन रहे हैं, या फिर आपने जो पहले जोड़ रखे थे, आपने जो हिसाब अंदाज़ा या अप्रॉक्सीमेट आंसर की से जो आपने हिसाब लगा रखा था उससे ज़्यादा नंबर आ रहे हैं या कम नंबर आ रहे हैं, तो आप इस चीज़ के बारे में मेरे को ज़रूर बताइएगा। ओके फ्रेंड्स, तो फाइनली यही सब कुछ था। और आपकी यहाँ ऑब्जेक्शन आपको कहाँ से करना है, आप S S O I D खोलिएगा अपना, उसमें लॉगिन करिएगा। देन आफ्टर इसमें देख लीजिएगा S S O I D आपकी जो है बनी हुई, वहाँ से आप S S O I D से अपना लॉगिन करिएगा। वहाँ पर आप अपने जहाँ पर असिस्टेंट इंजीनियरिंग का आपने एप्लीकेशन है वहीं पर आपका ऑब्जेक्शन भी मांग रखा होगा, उस पर आप ऑब्जेक्शन पे क्लिक करेंगे। देन आफ्टर आप अपना क्वेश्चन नंबर बताएंगे, अपनी सीरीज़ सीरीज़ बता देंगे, उसके बाद में आप उसमें ऑब्जेक्शन दे सकते हैं। तो और भी अगर कहीं भी किसी भी रिलेटेड डाउट होता है तो मेरे से ज़रूर क्वेश्चन में आप कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं, तो मैं आपका जल्दी से जल्दी आपको जवाब देने की कोशिश करूँगा। So thank you for watching this videos friends.